नमस्ते साथियों सश्रीकाल और आदाब आप सभी को साथियों आज मैं आपको एक बहुत इंपोर्टेंट जर्नी के बारे में थोड़ा सा बताना चाहूंगा मैं आपको आज ये बताना चाहता हूं कि बाबा जी से जब मैं पहले मिला था तो मेरा क्या experience रहा उस बारे में तो मैं थोड़ा सा अपनी background के बारे में बताना चाहूंगा पहले start करने के लिए तो दोस्तों मेरा जन्म इंडिया में हुआ था और मेरे फादर एरफोर्स में जॉब करते थे इंडियन एरफोर्स में उसके बाद काफी सारे जगे पर मुझे रहने का मौका मिला और तरह तरह के लोगों के साथ मैं interaction करने का उनके बारे में जानने का और समझने का मुझे मौका मिला तो ऐसे ही मेरा interest था human psychology के बारे में जानने के लिए तो ये बात है जब मैं student था तो मेरा interest हुआ गरता था हर चीज को depth में जाकर उसके बारे में research करने का इसके बारे में जादा जानकारी जुटाने का तो जब भी मेरी थोड़ी सी चुट्यां होती थी तो मैं बहुत जैसे दूर के जंगले में माँंटेंस में चला जाता था या मनलब बहुत फार अफ लेंड्स में चला जाता था वहां से कुछ नया सीखने के लिए नया जानने के लिए और इसी दौरान मेरा रापता एक काफी लर्नेड आदमी से हुआ तो वे अस्ट्रोलोजर थे उनसे इनिशली मैंने अस्ट्रोलोजी के बारे में सीखना शुरू किया जिसे हम जोतिश कहते हैं उसके बाद मैं फिर एक जगह है इंडिया में धर्मशाला जिसे कहते हैं उसका नाम है हमाचल में शायद आप लोगों ने सुना होगा वहां पर जो बुद्धिस्ट स्प्रिच्वल लीडर है दलाई लामा उन्होंने पॉलिटिकल असाइलम लिया हुआ है और वहां पर एक बुद्धिस्ट मोनेस् अपनी कैपेस्टी के हिसाब से वहां पर दीरे दीरे रहकर थोड़ा बहुत सीखता होता था तो यह बात है जब मैं बहुत यह नाइन और यह टेंड में था तब उस तौरान की बात है तो उसके बाद में फिर मैंने एस्ट्रोलिजी सीखी जैसा कि आप जानते ही होंगे आ कोई प्रावलम आरी है कोई तकलीफ है और आपको जानना है कि यह कब सॉल्व होगी क्यों प्रावलम आ रही है तो हम एक होरस्कोप बनाते हैं mathematical calculations हैं उन्हें करके फिर हम होरस्कोप बनाते हैं और फिर हम जानते हैं कि जब आदमी का जनम हुआ उस समय में कौन कौन से स्ट स्टार्स कहां कहां पर बैठे हुए थे आसमान में क्योंकि जब आदमी का जनम होता है तो उस समय स्टार्स की जो पूजिशन होती है और उन से जो रेडियेशन आदमी के उपर फर्स टाइम आती है जब वो जब उसका जनम हुआ है तो वो एक पर्मानेंट इंपक्ट दे दे और वहाँ पर कोई 3-4,000 साल से उन लोगों ने इस फील्ड में रिसर्च किया हुआ है बुद्धिस्ट लोगों ने और उसके स्क्रिप्चर्स मौजूद हैं तो और ज्यादा डीटेल में जानने के लिए मुझे मौका मिला उस समय पर एक डैनमार्क के एक रिसर्च ग्रूप भी आया हुआ था तो उनकी लीडर एक लेडी थी तो उनके साथ भी मैंने काम किया अभी मेरी उम्र जादा नहीं थी उस समय लेकिन मैंने काफी study कर रखा था और मैंने इस चीज में help की तो बाद में जाकर उन्होंने जब अपना thesis उन्होंना पबलिश किया तो उन्होंने म detail में जाना कि हम अपने पिछले तीन जन्हों के बारे में astrology की calculations से जान सकते हैं तीन से ज्यादा भी जान सकते हैं आप पिछले साथ जन्हों तक का भी हिसाब आप निकाल सकते हैं लेकिन जो calculations हैं वह बहुत जादा complicated हो जाती हैं तो यह सब मुझे एक idea था मुझे पूरा 10 साल इसमें लगाए study में उसके बाद मैं year 2000 से फिर मैं अपनी readings देने लगा और मैं लोगों को astrology से related consultation और उन्हें अगर कोई problem है तो उससे related solutions वगरा यह मैं provide करने लगा और वास्तू, शाष्ट्र, लाल किताब, numerology, palmistry, healing और astrology से related मैंने काम किया अब यह तो थी मेरे पुरानी बात है, तो क्या हुआ कि जब मैं UK में आया, यह जो मैंने बताया, यह सारा इंडिया का वाकिया है, जब मैं UK में आया, उसके बाद मैं यहां time अच्छा चलता गया, भवान की दया से, सब ठीक चलता गया, उसके बाद मैं year 2018 में एक problem आई मेरे साथ में, तो जब वो मुझे problem आई, तो क्योंकि मैंने अपना horoscope तो मैंने calculate कर रखा था, तो मुझे पता था, कि इस problem से अगर मुझे कोई निकाल सकता है, तो वो कोई ऐसा आदमी निकाल सकता है, जो एक spiritual guru की capacity में मुझे जानता हो, तो अब यहां तो मुझे कोई मालूम नहीं था, क्योंकि मेरा कोई इ मैं उनने नहीं जानता था, तो मैंने सोचा कि अब क्या मतलब यहां तो possible ही नहीं है, और मेरा हुरोष को बता रहा है कि भी मेरी जो union है, वो किसी guru के साथ में होने वाली है, जो मुझे at least पिछले तीन जनमों से जानता होगा, तो जो लोग इस field में ज्यादा जानकारी नही के लिए यह बड़ा मतलब समझने में थोड़ा difficult लगेगा कि ऐसा कैसे हो सकता है, लेकिन ऐसा होता है, और जब आप इसकी proper study करते हैं, तो आप उसे जान सकते हैं, और पूरी process के बारे में आप उसे जान सकते हैं, कि ऐसा कैसे होता है, तो अब मैं सोचने लगा कि शायद और वहीं कोई गुरू मिल सकता है, क्योंकि यहां पर तो मुझे कोई जानने पैचानने वाला है नहीं है, तो कुद्रती मुझे किसी ने बताया है कि न्यूकासल में, वहां पर बाबाजी है, उनके पास में आप जाएए, उन्होंने काफी तरह के उन्होंने mystic sciences को उन्हों rituals होते हैं, shamanic practices जो होती हैं, उनके बारे में भी उन्हें काफी detail में knowledge है, तो क्योंकि मेरा भी जो काम है अब तक का वो सारा shamanic practices और tantric activities और paranormal, parapsychological phenomena को जानना, समझना और astrology से related है, तो मेरे मन में एक curiosity हुई, कि मैं जाकर at least उन से मिलकर और अपनी बात को बता कर आता हूँ, तो मैं चला आया फिर इनके पास में, जब मैं यहां पर आया, तो मैं तो इन्हें देखते ही पहचान गया कि यह वही हैं, जिनके बारे में मैंने calculations की थी, और मैं जानता था कि उनका रूप रंग कैसा होगा, जिन से मैं मिलूँगा, और मतलब यह बिलकुल मतलब ना, जो जो भी बात हैं मुझे होरोस्कोप से पता लग रही थी, तो वो सारी जो conditions हैं, वो satisfy हो रही थी, कि इनके बाल ऐसे होंगे, काला कपड़ा पहनने वाले होंगे, क्योंकि जो saturn है, वो आदमी को काले कपड़े पहनने वाला होता है, और healer होंगे, और मतलब काफी ग्यानी हो होंगे, at least पिछले तीन लाइफ से, तो मैं तो इन्हें देख पा रहा था, अब मुझे लगा कि यहां पर तो इतने लोग बैठे कोई, डेट सो दो सो लोग बैठे होगे थे उस समय में, अब मेरे पास में ज्यादा समय नहीं था, कुछ सिर्फ गंटों का ही समय था, मेरे पास एक देड़ गंटे का टाइम होगा, तो मैं सोचने लगा कि इतने सारे लोग इनके पास में हैं, तो कैसे यह पॉसिबल होगा कि यह मुझे जान पाएं, और बस मैं यही सोच रहा था मन में, तभी बाबजी ने मुझे इतनी बड़ी भीड में से उठा लिया, आप मान लेकिन इन्होंने कैसे मुझे इतनी बड़ी भीड के बीच में से पहचान लिया कि हाँ, यही है वो आदमी, और जब इनके साथ मैं बातचीत हुई, डिटेल में, जब इनके परस्नली मैंने जानना शुरू किया, तो मुझे पता लगा कि राजस्तान में एक जगे है, जो गोगा मेडी कहा जाता है उस जगे को, वो कोई फेमस जगे नहीं है, कोई ऑर तक की लाईफ में, पताली साल में मैंने तो कोई नहीं देख जो वो जग़े के बारे में जानता हो, हाँ, इंडिया में हो सकता है, कि आपको हाइर मैं से कोई 10 लोग, ऐसे मिलें, जिन्हें उस सेंदर नात भी कहते हैं और यह जो पूरा नात संपरदाय है तो इसके बारे में उन्होंने डीटेल में बताया मुझे और यह भी बताया कि भी आपका आपके खांदान में इनकी पूजा होती है और आप इनके वंच से आई हुए हो जो कि बिलकुल सचाई वाली बात थी बिल बातिब हूँ गुरू से face to face हूँ तो जो बातें मुझे अपने बारे में भी नहीं पता होंगी वह भी नहीं मेरे बारे में मालूम होंगी तो एक कीरियोसिटी का इन्वार्मेंट था अच्छा भी लग रहा था और थोड़ा हैरानी भी हो रही थी कि भी ऐसा कैसे हो सकता ह कि भी आपको कोई आदमी इतना अच्छे से मतलब जानता हो क्योंकि आज तक तो मैं ही दूसरों के बारे में उनका past और future बताता होता था लेकिन ये first time था जब किसी गुरू से मेरा सामना हुआ और वो मुझे ऐसे पढ़ रहे थे जैसे कोई आदमी एक किताब को पढ़ रह होता है step by step, chapter by chapter, lessons by lesson तो एक बड़ा अच्छा अनुभव था हमें पता ही नहीं लगा कब सारा time बीच गया काफी चीजों के बारे में हमने detail में research किया उस दिन बैठकर और खेर time खतम हो गया तो मुझे वापस आना पड़ा फिर उसके बाद मैं जब मैं घर वापस आया तो उस time पर मैं Manchester में रहता था और बाबा जी Newcastle में रहते हैं आप सभी को पता होगा तो कोई 4-5 गंटे की journey थी मैं वापस आया और मैं सोच ने लगा कि शायद अब तो आगे कभी मौका भी न मिले जाने का कुछ दिनों के बारे में फिर मुझे सपनों में instructions आने लग पड़े बाबाजी के तरू और एक communication channel जैसे हम कहते हैं ना गुरू और disciple के बीच में एक वो strong communication channel start हो गया और कई बार तो ऐसा होता था कि हमें phone करने की भी ज़रूत नहीं पड़ती होती थी बाबाजी ने उधर से जो कहा वो मैं इधर सपनों में उस message को उसे receive कर लिया करता था तो ऐ ऐसे चलता रहा फिर मैंने सोचा मैंने कहा कि नहीं मैं दोबारा फिर जाके आओंगा फिर मैं काफी बार कोई 5-7 बार फिर मैं frequently बाबाजी से मिलने के लिए आया उसके बाद मैं बाबाजी ने मुझे सिद्धियों के बारे में और ज्यादा डीटेल में बताया तो क्योंकि काफी नए चीज़ मैंने सीखी और स्पेशली healing के बारे मैं मैंने काफी चीज़ें बाबाजी से सीखी और एक बड़ा remarkable time हम लें spend किया और मैं तो अभी भी सोचता हूँ कि किसी तरह से वापस Newcastle में जाके मैं settled हूँ तो बाबाजी के साथ मैं और ज्यादा time spent करने का मुझ मिलेगा लेकिन यहां पर हैरानी की बात यह है कि जो कुछ मैं calculate करके निकालता हूँ बाबा जी उसे बिना किसी calculations के वे सिर्फ आदमी को देख कर और वे बता देते हैं जो कि बड़ी intriguing चीज है बहुत है रान कर देने वाली चीज है क्योंकि एक stage ऐसी आती है मैंने पढ़ रखा है इस बारे में कि जब आप spirituality की तरफ निकल जाते हैं जब आद्यात्म में चले जाते हैं रूहानी journey पे आप चल पड़ते हैं तो एक stage आती है जहां आपको calculations की जरूरत नहीं होती आप आदमी को छू कर उसके आँखों में जहांक कर उसके physical appearance को देखकर आप सारी बातें जान सकते हैं और उसका इलाज भी कर सकते हैं आप उसे healing दे सकते हैं आप अपनी positive energy उसमें transfer कर सकते हैं तो यह सब चीजन learn करने का जो मुझे सोहभा के मिला वो बाबा जी के पास आकर मुझे मिला और मैं काफी दिनों से सोच रहा था कि मैं एक छोटा सा वीडियो तयार करूँ लेकिन हम लोग इन दिनों city change करने के process में थे तो इस वज़े से मेरा सामान सारा इधर उधर packed था boxes में मुझे ध्यान में नहीं आ रहा था कि मैंने कहां पर माइक रखा है और यह सब चीजें और वैसे भी सारे रिचूल्स वगरा करने के बाद मैं और क्लाइंट्स को अटेंड करने के बाद मैं इतना समय मिल नहीं आ रहा था तो उसके लिए मैं आप सब लोगों से माफी मांगना चाहूंगा और मुझे बहुत आज खुशी हो रही है कि मैं अपने दिल के एक्सपिरेंस जो हैं उन्हें मैं आप से शेर कर रहा हूं क्योंकि इससे पहले क्या होता था कि मैं शेर तो करना चाहता था लेकिन मुझे साथ-साथ थोड़ा सा एक डर भी लगता था कि भी मेरी बात को कोई समझ भी पाएगा या नहीं समझ पाएगा क्योंकि अगर सामने वाला समझ नहीं पा रहा है आपकी बात को तो फिर कुछ कहने का फायदा ही नहीं है तो इसी बात को सोचते हुए मैंने अभी तक कोई वीडियो मैंने प्रिपेर नहीं किया था पर आने वाले फ्यूचर में मैं सोचता हूँ कि हम दोनों ने जो इखटे होकर जो काफी काम क किया है साइकिक वर्ल्ड के अंदर पैरानॉर्मल वर्ल्ड में जो हमने काम किया है अस्ट्रोलिजी और हीलिंग से रिलेटेड तो उसके बारे में मैं छोटे छोटे आपको वीडियो बनाकर टाइम टो टाइम भेजता रहूँगा तो दोस्तों आपको कैसा लगा मेरा एक् प्लीज कमेंड करके मुझे बताइए और तब तक के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया थैंक यू सो मुच थैंक यू